अनंत का फंडा के आज के एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मार्केट के आज के मूवमेंट जो बड़ा ही मजेदार और डेंजरस था, कल की एक्सपेक्टेशन के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स को डिटेल में कवर करेंगे। इससे पहले कि हम आज के एपिसोड पे जाए ना, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको वापस याद दिलाना चाहता हूं जो हमारी लास्ट वीक भी बात हुई थी। इस वीक में ना जो भी आपकी रिस्क प्रोफाइल है, सपोज करते हैं कि आप एग्रेसिव इन्वेस्टर है तो मॉडरेट बन के काम करना, अगर आप मॉडरेट है तो डिफेंसिव बन के काम करना बहुत जरूरी हो जाता है। अपनी रिस्क प्रोफाइल को छोड़ के एग्रेसिव या ओवर एग्रेसिव काम किया तो काफी बैकफायर हो सकता है। पहले ही दिन मार्केट ने प्रूव कर दिया कि जो हमारी थिंकिंग थी वो बिल्कुल ठीक थी। इस कंप्लीट वीक के लिए I know इस वीक में सिर्फ चार वर्किंग डेज होने वाले हैं, बट इन चार दिनों के लिए ये चीज को फॉलो करना जरूरी हो जाता है। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A C A C F P L L B. इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, अगर अभी तक आपने सीक्रेट ऑफ मनी मेकिंग और बेसिक्स ऑफ मनी मेकिंग को कंसिडर नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट डिटेल्स और लिंक मिल जाएंगे। बड़ा ही मजेदार ये सेशन होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स एक पॉइंट एक आठ परसेंट नेगेटिव, आठ सौ पॉइंट से ज्यादा का करेक्शन आया और अड़तालीस हज़ार के नीचे की क्लोजिंग हमें मिल चुकी है। निफ्टी की बात करें तो एक पॉइंट सात सात परसेंट नेगेटिव। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये निफ्टी के लिए जो लास्ट मंडे के लोस थे रफली अराउंड चौदह हज़ार दो सौ पचास, उसके भी नीचे आज के दिन मार्केट गया था और उससे भी मार्केट ने आज के दिन क्रैक किया था, जो एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो दो पॉइंट चार एक परसेंट नेगेटिव, लेकिन इकतीस हज़ार के ऊपर की क्लोजिंग है। मिड कैप इंडेक्स की बात करें तो दो पॉइंट एक परसेंट नेगेटिव रहा। उसी के साथ साथ एडवांस डिक्लाइन रेशियो की बात करें, तीन सौ के आसपास शेयर गलती से पॉजिटिव हो गए, एडवांस हो गए। इसी के अगेंस्ट में पंद्रह सौ के आसपास शेयर डिक्लाइन हुए। काफी मार्केट में त्राही त्राही मची अगर आप सही सेक्टर और सही शेयर में नहीं थे तो। सेक्टर्स की बात करें तो फार्मा और I T, इसके बारे में फ्राइडे को भी बात हुई थी, मेंबर्स ओनली वीडियो में तो कल डिटेल में बात हुई थी कि यहीं पे फोकस होना जरूरी होता है, सिर्फ इन्होंने ही स्ट्रांगली आज हेल्ड किया। इसके अलावा एफ एम सी जी और मेटल्स भी ओके ओके रहे। मेटल्स का बाउंस काफी स्ट्रांग था, उधर भी नजर बनाना जरूरी हो जाता है, बट मैं पर्सनली अभी ज्यादा मेटल्स को यूज नहीं कर रहा, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। नेगेटिव सेक्टर्स की बात करें तो P S U bank, realty, P S E, auto के साथ साथ एनर्जी काफी क्रैक हुए। यू एस फ्यूचर्स सारे के सारे स्लाइटली नेगेटिव है, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। विक्स दस परसेंट के आसपास बढ़ा और बाईस पॉइंट चार आठ के आसपास क्लोजिंग हुई। छब्बीस के नीचे नीचे कंफर्टेबल है, पर आज के दिन का स्पाइक काफी ज्यादा शार्प हुआ था। उसी के साथ साथ निफ्टी के मूवमेंट की बात करें, ओपनिंग हुई थी चौदह हज़ार तीन सौ छह की, लो बनाया चौदह हज़ार एक सौ इक्यानवे का। लास्ट फ्राइडे की वीडियो में हमारी बात हुई थी कि चौदह हज़ार एक सौ से एक सौ पचास का जोन इंपॉर्टेंट होने वाला है। काफी कमेंट ये आए थे, अनंत अभी तो हम इसके बहुत दूर है। मैंने यही बताने की कोशिश करी थी दूर है, पर मंडे को ध्यान से रखना जरूरी है और वहीं के आसपास आज के दिन निफ्टी ने सपोर्ट लिया, उसके जस्ट ऊपर सपोर्ट ले लिया, पर अभी भी चौदह हज़ार एक सौ एक इंपॉर्टेंट जोन होने वाला है। आज के दिन का हाई बना चौदह हज़ार तीन सौ बयासी का, क्लोज हुआ चौदह हज़ार तीन सौ उनसठ का। एक कंपैरेटिवली ओके ओके क्लोजिंग हम बोल सकते हैं, because अपने हाई के आसपास क्लोजिंग कहीं ना कहीं आज के दिन मार्केट ने दी थी। उसी के साथ साथ हमें इस मार्केट में एक्स्ट्रा डिफेंसिव होना जरूरी होता है, सिर्फ स्टॉक स्पेसिफिक होकर ही काम करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, जिसका नाम है F I Is and D I Is action.
एफ I Is ने आज सोलह सौ करोड़ के ऊपर की सेल करी, जो काफी बड़ा फिगर हो जाता है। डी I S की तरफ से तेईस सौ करोड़ के आसपास की परचेज भी हुई है, जो हमें दिखाता है कि डी I S ने आज के दिन मार्केट को सपोर्ट दिया है। पर एफ I S की तरफ से रेगुलरली कैश मार्केट की सेल एक कॉशियस पॉइंट तो होता ही है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे, जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे पहली क्वेरी आ रही है स्मॉल केस से रिलेटेड। बेसिकली क्या हुआ था, फ्राइडे को मैंने पर्सनली प्राइवेट चैनल पर और सभी मेंबर्स के साथ थर्सडे और फ्राइडे को एक स्मॉल केस शेयर किया था और काफी मेंबर्स का ये कहना था कि अनंत, अगर आपको पता था कि मंडे को ऐसा कुछ हिकअप्स आ सकता है तो आपने वो स्मॉल केस शेयर ही क्यों किया? वो इसलिए शेयर किया क्योंकि एक बार उस स्मॉल केस पर नजर तो डालिए। आप इधर चेकआउट कर सकते हो, I A F K twenty one नाम का वो स्मॉल केस था। आज के दिन मार्केट नेगेटिव रहा होगा, मार्केट में त्राही त्राही मची होगी, पर ये स्मॉल केस पॉजिटिव था। इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि मार्केट में काफी हिकअप्स आ सकते हैं, मैंने वो स्मॉल केस शेयर किया था। अभी तक ये स्मॉल केस मैंने ओपनली सभी के साथ शेयर नहीं किया था, पर आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक लगा दिया है, just for tracking purpose, education purpose आप ट्रैक कर सकते हैं। देख सकते हैं कि जब मार्केट में त्राही त्राही मचे किस तरीके के शेयर्स की तरफ हमें नजर आना जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेरी ये आ रही है कि Youtube मेंबरशिप प्लान जो एजुकेशनल प्लान है वर्सेस प्राइवेट चैनल पे क्या डिफरेंस होने वाला है। वैसे तो इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो आ चुका है, ऊपर आई बटन में जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, बट फिर भी शॉर्ट में आपको बताने की कोशिश करता हूं। देखिए, YouTube ज्वाइन बटन ज्वाइन करने के लिए बड़ा ही सिंपल सा प्रोसेस है। नीचे आपको ज्वाइन बटन मिल जाएगा, जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास दो प्लान्स आ जाएंगे। जो एजुकेशनल प्लान आपको अच्छा लगे आप यूज कर सकते हैं। यहां पे हमारा क्या कमिटमेंट हुआ है, वीकली एक वीडियो तो हम डिस्कस करेंगे इसे, जैसे कि कल ही के दिन एक डिटेल वीडियो आया था कि हमारी क्या एक्सपेक्टेशन है इस कंप्लीट वीक की। उसी के साथ साथ अगर मार्केट में कुछ ऊपर नीचे हुआ, अगर कुछ जरूरत हुई तो बीच में एक एडिशनल वीडियो लाने की भी कोशिश करेंगे, बट ड्यूरिंग the week एक वीडियो तो है जो हमेशा आएगा ही। उसी के साथ साथ कोई अगर स्मॉल केस हुआ, कुछ ऐसे शेयर हुए जो उस वीडियो में डिस्कस नहीं करे पर कोई नया शेयर मेरे नोटिस में आया, तो उन सभी की ट्रेड्स में शेयर करने की कोशिश करूंगा। इसी के अगेंस्ट में अगर बात करी जाए प्राइवेट टेलीग्राम में, वहां पे हमेशा ही ये कमिट हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा। मेरी पर्सनली कुछ ट्रेड्स मैं वहां पे शेयर करने की कोशिश करूंगा। आज के दिन कुछ मेंबर्स का ये डाउट भी था, अनंत आपने कुछ ट्रेड्स थी जो प्राइवेट टेलीग्राम पे शेयर करी और मेंबर्स को नहीं बताई। नहीं बताई नहीं, कल के दिन ही तो डिस्कस करी थी वीडियो में। सोच के देखिए, कल के दिन जो वीडियो में डिस्कस हुआ था ना, कल का दिन तो छोड़िए, पिछले पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन से जो वीडियो में डिस्कस हो रहा है, touch wood with God grace almost cut copy paste वैसा ही कुछ हो रहा है। अगर आपको लगे यूजफुल तो आप जाके उसको चेकआउट भी कर सकते हो, मेंबर्स ओनली वीडियो में एग्जैक्टली वैसा ही हो रहा है। कल के दिन हमारी वीडियो में क्या बात हुई थी, चौदह हज़ार दो सौ पचास के नीचे कट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। उसी के साथ साथ सिर्फ फार्मा के शेयर्स पे फोकस रहेगा। फार्मा में भी कौन से शेयर पे फोकस है वो भी डिस्कस किया था। वही कुछ ट्रेड्स थी जो मैंने प्राइवेट टेलीग्राम पे शेयर करी थी, क्योंकि प्राइवेट टेलीग्राम पे कोई भी वीडियो शेयर नहीं होता, इसीलिए कुछ ट्रेड्स, जैसा कि मेरा प्राइवेट टेलीग्राम पे हमेशा कमिटमेंट है, मेरी पर्सनली कुछ ट्रेड्स होगी तो वो मैं शेयर करने की कोशिश करूंगा। वही करा था। Youtube मेंबरशिप और प्राइवेट टेलीग्राम दोनों सेपरेट थिंग है, जो आपको लगे यूजफुल आप कंसिडर कर सकते हैं, और अगर नहीं भी लगे दोनों यूजफुल तो अनंत का फंडा तो आप रेगुलरली फॉलो कर ही सकते हैं, जहां पे हम रेगुलरली काफी सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्कस करते ही हैं।
I hope दोनों के बीच में डिफरेंस आपको क्लियर हुआ होगा। मेंबरशिप में रेगुलरली वीडियोस मिलेंगे जिसमें हम सारी की सारी चीजें पहले ही डिस्कस कर लेंगे। आपको पहले ही पता होगा कि कौन से शेयर्स मेरी रडार पे है, किस लेवल पे रडार पे है, क्या मेरी इमीडिएट एक्सपेक्टेशंस है। उसी के अगेंस्ट में प्राइवेट टेलीग्राम पे जो कमिटमेंट हो रखा है कि कुछ मेरी पर्सनल ट्रेड शेयर होगी, वो वैसा ही कट कॉपी पेस्ट चलता रहेगा, क्योंकि वहां पे कमिटमेंट हमेशा से वही हुआ है, कमिटमेंट के पीछे मैं नहीं हटने वाला। इसी के साथ साथ secret of money making batch के जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनका भी एक अलग से Telegram Channel बना हुआ है। सबसे पहले वो कभी भी कमिटमेंट नहीं था, वो जस्ट मैंने ओवर एंड अबव जस्ट मेरी इच्छा हुई कि चलो आपको लाइव भी एजुकेशन कुछ देने की कोशिश करते, तो वो एक अलग Telegram Channel बना हुआ है। वहां पे सिर्फ एजुकेशनल चीजें मैं शेयर करूंगा कि यहाँ पे किसी कोई चार्ट में कोई इंपॉर्टेंट पैटर्न बन रखा हो, कोई इंपॉर्टेंट फंडा लग रहा हो, कोई लाइव प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दे सकता हूं उस कंसेप्ट का जो हमारा ऑलरेडी डिस्कस हुआ है, तो वो शेयर होता है। उसको कभी भी प्राइवेट टेलीग्राम से या YouTube membership से कंपेयर मत कीजिएगा, that is completely different thing. वहां पे तो इवन अभी तक बैच वन के पार्टिसिपेंट भी है जिनको ऑलमोस्ट बैच कंप्लीट कर रहे हैं, चार से पांच महीने हो चुके हैं और अभी भी हम लाइव शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं कुछ चीजें, और ये हमेशा ओवर एंड अबव था, वो कभी भी कमिटेड नहीं था। That is just an additional चीज मुझे लगा कि मैं दे सकता हूं, तो मैं कोई मना नहीं करने वाला। I hope काफी डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। सबसे पहला स्टॉक इन फोकस होने वाला है, आप इधर टिकट ऐप पे चेकआउट कर सकते हो, टोरेंट फार्मा। कभी भी ये टू फाइव फाइव जीरो से सिक्स जीरो की रेंज में मिले तो टू सिक्स थ्री जीरो तक के लेवल्स इमीडिएटली इसमें आ सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है एल टी आई। एल टी आई का क्या कंसेप्ट है, कभी भी थर्टी एट हंड्रेड के पास, जितना थर्टी एट हंड्रेड के पास मिलेगा उतना ही अच्छा है। कभी भी मिले तो हम ट्रेडिंग पर्पस के लिए इसको यूज कर सकते हैं। फोर्टी वन हंड्रेड से फोर्टी टू हंड्रेड तक के लेवल इसमें इमीडिएटली आ सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर हम एक स्टील का लेने वाले। देखिए स्टील अब यहाँ पे पोजिशनल ट्रेड्स के लिए नहीं बनेगा, सिर्फ अगर हम इंट्राडे कुछ करना चाहिए या शॉर्ट टर्म कुछ करना चाहे तो बना सकते हैं। और उसी के साथ साथ जितनी क्वांटिटी मैं पर्सनली I T या फार्मा में ले रहा हूं उतना मैं स्टील में नहीं लूंगा। स्टील मुझे पर्सनली लगता है कि यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा डिफेंसिव रहना एटलीस्ट इस वीक के लिए इंपॉर्टेंट है। पर अगर स्टील की बात करूं तो सबसे पहला शेयर जो मेरे दिमाग में आता है वो आता है जे एस डब्ल्यू स्टील। आप इधर चेकआउट कर सकते हो। सिक्स हंड्रेड का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, सिक्स ट्वेंटी से सिक्स ट्वेंटी फाइव एक रेजिस्टेंस जोन है, इसको पार करके ऊपर गया तो सिक्स फोर्टी तक के लेवल बड़े ही आराम से आ सकते हैं। स्टील में कभी भी भाग के जंप करने की जरूरत नहीं होती है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है general market trend. General market ने लास्ट वीक ना देखिए मंडे को एक लो बनाया था फोर्टीन थाउजेंड टू फिफ्टी का, उसको कभी भी लास्ट वीक ढाई दिन तक रिटेस्ट नहीं किया, पर आज के दिन वापस से रिटेस्ट कर दिया। इसलिए जो हम फॉलो थ्रू डे की बात कर रहे थे वो यहाँ पे खत्म हो चुका है। वापस से वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे का काउंट अब सिक्स हो गया है। आज का दिन वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन है पर एक पुराना दिन भी क्लोज हो रहा है, तो इसीलिए वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे का काउंट सिक्स रहने वाला है। इस समय एटलीस्ट इस वीक थोड़ा सा एक्स्ट्रा कॉशियस रह के काम करना जरूरी है। अगर आप अपनी क्वांटिटीज को कंट्रोल कर सकते हैं तभी काम करने की कोशिश करिएगा। अगर ओवर ट्रेडिंग या बहुत ज्यादा क्वांटिटी में करने की कोशिश करी तो काफी चीजें बैकफायर हो सकती है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है expectations from tomorrow's market.
सबसे पहले कॉल के हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो fifteen thousand, second highest open interest fourteen thousand five hundred, third highest open interest fifteen thousand five hundred है। आज के दिन पे बहुत हैवी कॉल राइटिंग हुई है फोर्टीन थाउजेंड फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड की रेंज में, तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन हो सकता है। इसके ऊपर फोर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड एक मेजर रेजिस्टेंस के जैसे काम करेगा। सपोर्ट की बात करें तो पुट का highest open interest fourteen thousand, second highest open interest fourteen thousand five hundred और third highest open interest thirteen thousand five hundred पे। आज के दिन ना इमीडिएटली फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड पे काफी ज्यादा पुट राइटिंग भी हुई है, इसीलिए फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड एक सपोर्ट के से काम करेगा। पर बाय चांस भी फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड को ब्रेक किया तो काफी क्विक मूवमेंट आ सकता है, उसके नीचे सीधा सपोर्ट मिलेगा फोर्टीन थाउजेंड फिफ्टी पे। अगर हम पुट कॉल रेशियो की बात करें तो वन पॉइंट टू जीरो है, ना बहुत ज्यादा ओवरबॉट है ना ओवरसोल्ड है, कंफर्टेबल हम इसे बोल सकते हैं, विक्स भी कंफर्टेबल है। उसी के साथ साथ बैंक निफ्टी की बात करें तो थर्टी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड की रेंज एक मेजर रेजिस्टेंस है और थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर ही अच्छा मोमेंटम आ सकता है। सपोर्ट की बात करें तो थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड से सेवन हंड्रेड की रेंज एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट कैसे काम कर सकती है। अगर इस रेंज को तोड़ा थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड से सेवन हंड्रेड तो सीधा सीधा आपको थर्टी थाउजेंड के नीचे भी बैंक निफ्टी मिल जाएगा। अब कल के मार्केट की बात करें ना, देखिए कल के मार्केट में ओपनिंग में या बीच में कुछ अच्छे बाउंस आ सकते हैं, बट इस बार ये मत समझिएगा जिस तरीके की रैली हमें लास्ट ट्यूसडे को मिली थी उतनी रैली बहुत इजीली मिल जाएगी, मिल सकती है, बट उतनी मिलने की एक्सपेक्टेशंस बहुत बहुत कम है। अगर हंड्रेड परसेंट से पूछा जाए तो मैं पर्सनली बोलूंगा सिर्फ ट्वेंटी परसेंट की एक्सपेक्टेशंस है कि लास्ट वीक जैसी रैली हमें वापस से मिल सकती है। कुछ बाउंस आ सकते हैं बट क्वांटिटीज को कंट्रोल करना और अगर किसी पोजीशन में हम फंसे हुए हैं वहां पे हमारी पोजीशन को हल्की करना जरूरी हो जाता है। स्टॉप लॉस मेंटेन करना भी काफी इंपॉर्टेंट होता है। अगर मार्केट ने फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड को क्रॉस करके नीचे गया तो कल का दिन भी वापस से काफी डिफिकल्ट हो सकता है, तो थोड़ा सा कॉशियस रह के कंट्रोल रह के काम करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये वीक ओवर ट्रेडिंग का या बहुत कुछ करने का नहीं है, लिमिटेड क्वांटिटीज के साथ स्ट्रॉन्ग सेक्टर जैसे कि फार्मा और I T में ही बने रहने का वापस से हो जाता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। अगर ड्यूरिंग the week कुछ भी अपडेट रही या ड्यूरिंग the day कुछ भी अपडेट रही तो हम open for all free Telegram पे भी डाल देते हैं, तो लगे यूजफुल तो आप सीधा टेलीग्राम पे जाके Invest Aaj For Kal सर्च करेंगे तो ये फ्री चैनल मिल जाएगा जहां पे हम ड्यूरिंग the day काफी अपडेट डालते रहते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक happy investing and I will see you very soon.